Hey guys, welcome to my YouTube channel Raghav classes. दोस्तों आइए शुरू करते हैं हम लोग अपना इडियम्स एंड फ्रेजेस का प्रैक्टिस सेट। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा जो पहला इडियम है आज का, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, a fair weather friend. A fair weather friend का मतलब क्या होता है भाई? अच्छे मौसम का साथी, यानी एक स्वार्थी दोस्त, ठीक है ना। फेयर का मतलब अच्छा, वेदर मतलब मौसम, फ्रेंड मतलब साथी। तो अच्छे मौसम का साथी मतलब क्या है? सुख में आएगा दुख में भाग जाएगा, यानी एक स्वार्थी दोस्त। जैसे example, a fair weather friend is not for friendship, यानी जो एक फेयर वेदर फ्रेंड होता है ना, वो कभी भी दोस्ती के लायक नहीं होता है, दोस्ती के लिए नहीं होता है, ठीक है ना। और ये फ्रेंडशिप ज़रा एक ही में लिखिएगा, एक ही में, ठीक है, अलग अलग नहीं है, एक ही में। A fair weather friend is not for friendship, friendship के लिए नहीं होता है एक, एक सेल्फिश फ्रेंड। अगला जो इडियम है हमारा, टू वेट वंस विशल। वैसे तो विशल मतलब सीटी होता है, जो कि लिप्स होठ से बजाए जाते हैं, और वेट का मतलब होता है भिगोना या गीला करना। तो अपने विशल को, सीटी को गीला करना का मतलब क्या होता है भाई? ये एक इडियम है, बहुत ही शानदार इडियम है। मैं आपको एग्जाम्पल भी यूज़ करके दिखाऊंगा ताकि आप यूज़ कर पाएँ। टू वेट वंस विशल का मतलब होता है टू टेक अ ड्रिंक, यानी शराब पीना। इसका मतलब होता है शराब पीना, ठीक है। जैसे he stopped at the bar, bar का मतलब आप जानते होंगे मधुशाला, जहाँ शराब बिकता है। तो he stopped at the bar, वह बार पर रुका, मधुशाला पर रुका, टू वेट हिज विशल, यानी अपने विशल को, सीटी को गीला करने के लिए। तो भाई ये तो इडियम है, दिखता कुछ और है, मीनिंग कुछ और होता है। तो इसका मतलब होता है शराब पीने के लिए। तो वह शराब पीने के लिए बार यानी मधुशाला पर रुका। और अगला जो हमारा इडियम है, ये बहुत ही फेमस, बहुत ही फेमस इडियम है, एग्जाम के लिए तो बहुत ही फेमस है, एट वंस विट्स एंड। इसका मतलब है एट वंस विट्स एंड, इसका मतलब होता है कंफ्यूज हो जाना, टायर्ड हो जाना एंड अपसेट हो जाना, यानी दुखी भी हो जाना, थक जाना और असमंजस में पड़ जाना कि अब क्या करे क्या ना करे। जैसे example, are you at your wits end. प्यारे बच्चों, थोड़ा सा आपको ये जानना होगा, ये जब भी किसी इडियम में वंस आ जाए ना, वंस, तो यहाँ पर सेंटेंस जब आप बनाओगे तो सब्जेक्ट अगर यू है तो यहाँ पे योर होगा, अगर सब्जेक्ट हमारा ही है तो यहाँ पे हिज होगा, शी है तो हर होगा, जैसे हम लोग पॉजिटिव एडजेक्टिव कहते हैं, माई, आवर, योर, ये सब। अगर आई होता तो ये माई होता। तो आप देख सकते हो आर यू, यू हमारा सब्जेक्ट है यहाँ पे, क्या तुम कंफ्यूज हो, टायर्ड हो, अपसेट हो। अगर हमें ये बात कहनी है तो हम ऐसे कहेंगे, are you at one's wits end की जगह पे मैंने क्या कहा, are you at your wits end, क्या तुम कंफ्यूज हो, टायर्ड हो, अपसेट हो। अगर मैं आई लगाता, जैसे हाँ भाई मैं कंफ्यूज हूँ, टायर्ड हूँ, अपसेट हूँ, तो मैं ऐसे कहता yes I am at my, my यहाँ पे लगाता, I am at my wits end, मतलब मैं एकदम कंफ्यूज हूँ, टायर्ड हूँ और अपसेट हूँ। तो एट वंस विट्स एंड का मतलब होता है कंफ्यूज होना, टायर्ड होना या अपसेट हो जाना, ठीक है। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Thank you very much.